आज असी रिसकस करन जा रहे हैं, operator for the total energy So the total energy E, किसे भी अगर असी particle दी लेनी हुवे ता ओसी लेनने है, sum of its kinetic as well as potential energy ता ओधे लही, kinetic energy नो तो उन्हों बता असी लिख सकते हैं P square upon 2m, और V जेड़ी है, ओधी potential energy है और होना सी की किता है, P दे जड़ी अलग-लग components ने P square नो उसी लिख सकते हैं, P x square plus P y square plus P z square ओसी लिखिया है, divided by 2m plus V, Z की x, y, z दा function है तो ए नो थोड़ा easy तरीके ने लिखिया, ए ए एगगों जड़े होदे components जड़े है ओसी दे parts दे विच जड़ा उनो लिखिया होया है, उन्हें इसे चीज नो ही rewrite किता होया 1 by 2m, P x square plus P y square plus P z square plus V x, y, z तो जड़ों आसी, जड़े P y, P x, P y और P z जड़े ने, इनना दे आसी operators derive किते होए ने, और जड़े operators हाँ, आसी जिर्फ प्लेस कार रहे हैं थे curly x, P y दे जगाते लिखिया है, minus iota h cut curly by curly y, and similarly P z दे जगाते यसे लिखिये, minus iota h cut curly by curly z, चीक है, तो ए दे विच तो सी देख से थे, क्योंकि यह सब दा square हो रहे है, ता iota दा भी square हो रहे है थे, तो iota दा square z जड़ा, ओ, minus हो जान दे, minus 1 हुन दा है, एवले minus z जड़े ने, क्योंकि square कारण जड़े है, वो cancel हो रहे हैं, और h cut z जड़ा वह सारे अंदे वीच आ रहे है, तो इसलिए है h cut the square by 2m z जड़ा है, along with negative sign, वो सी बार निकाल ले है, तो साधे कोल सिरु बचेगा, curly 2 by curly x square, plus curly 2 by curly y square, plus curly 2 by curly z square, ए दे अंदर बचेगा, और दे नाल अगे plus b, ए जड़ा operator है, हुन ए असी निकाल दे सी energy, उन एनर्जी नो ओपरेटर फॉर्म दे वीच में असी लिख रहे हैं, तो ए की हैगा, ए है हमिल्टोनियन ओपरेटर है, इस चीज नो असी बोल दे है, हमिल्टोनियन ओपरेटर, and this is the operator which is corresponding to energy, capital E, तो अगे असी देख देख दे हैं, time independent Schrodinger equation, असी पिछे पड़ी होई है, एक हमिल्टोनियन ओपरेटर है, हमिल्टोनियन फंक्शन जेड़ा से निकाल लिए है, ह ही है, हो सारी चीज, तो इस तरीके नाल असी simplify करके, अगर असी इस चीज नो असी लिख सकरें है, ह साई is equal to E साई, तो अगर असी एदे नाल असी compare करिए, ए है इसी साड़ी आईगन वैल्यू एक्यूएशन, कि अगर असी उप्रेटर एक फंक्शन दे उपपर लगाया, तो अनो फंक्शन ही मिल्दा, along with some constant value, चीक है, तो एदा मतलब ए है, कि जेड़ी E है, ओ आईगन वैल्यू है, ह जेड़ा वा, ओ इनर्जी उप्रेटर है, तो एदा मतलब ए है, कि जेड़ी time independent student equation है, एवली, this is an example of आईगन वैल्यू एक्यूएशन, और जेड़ा number E है, ए हैगी है, आईगन वैल्यू, आईगन जेड़ी के, ते आईगन फंक्शन जेड़ावा, ओ साई है, छीक है, इन्नों वसी साई बोलांगे, H दा जेड़ावा आईगन फंक्शन है, और E जेड़ी है, ओधी आईगन वैल्यू है, तो हून असी अगी further move कर दे है, time dependent form थे, तो time dependent form दे लिए ऐसी जेड़ी, time dependent शिरोड़ें जेड़ी क्वेशन है, ओवसी अत्य जेड़ी है, प्रॉपर लिख लेनी है, अपनी सारी, और एदे वीच तुस एच साइ, चीक है, तो एधोर उसी देख सकते हो, कि अगर असी एदर वा साइड है एच साइड लिखके एदो में साइड नूं कमपेर करिए, ता ह हैमिल्टोन ने ओप्रेटर है, और एदा मतलब यह है कि हैमिल्टोन ने ओप्रेटर है, this is equivalent to this operator, है जेड़ावा, आयोटा, एच कट बाई, करली बाई, करली टीवी, जेड़ाव, ओधे नाल भी एसी रिप्रेजेंट कार सकते हैं, तो जेड़ा यह वाला ओप्रेटर है, this operator is associated with the energy E, यह जेड़ा पार्ट है, यह थोड़ा जया, पहले भी देख्या सी, जदो असी टेबल किता सी गा, observables है, तो ओधे टाइम डिपेंडेंट फॉर्म है, जेड़ी तुसी पहले पड़ी है, हमिल्टोनियन, ओ टाइम डिपेंडेंट फॉर्म है, तो देरा टू ओप्रेटर बिसिकली associated with the energy, तो इस अगई असी निकाले होए ने, कम्यूटेटर फंक्शन निकाले है, बिसिकली, पुजीशन और म पाइन कर देंगें, अब पहले ए भी लिख लो बाच बी ए लिख लो तो उन्हों दो माइनस करके, ओ जड़ावा सी कम्यूटेटर निकाल सकते हैं, तो अगर असी ए नो असी एक्स ले लिए, और बी नो असी पी एक्स ले लिए, होन असी पुजीशन और मुमेंटम दा ले असी निकालना चाहने हैं, कम्यूटेटर दी वैल्यू, मतलब इस चीज दी वैल्यू निकालना चाहने हैं, असी एक्स पी एक्स दी, तो एक्स पहले लिख लो, फिर तुसी पी एक्स लिख लो, फिर तुसी माइनस लिखना है, फिर तुसी पी एक्स लिख लो, फिर तुसी उनके से function दे उपड़ अप्लाई करना तो जदो असी इन फंक्शन दे उपड़ अप्लाई कर देया तो एक function एत्थी आ जाओगा f और एदे नाल xf बन जाएगा साथ डिकूल हुन ए है यह differentiation ठीक है obviously ए भी differentiation है but ए दे विच x तो अड़ा बार है f तो अड़ा अंदर है but ए दे विच xf जड़े 2 में अंदर है तो अड़ीकूल हुन एत्थी जड़ावा uv वला formula लगेगा uv दे नाल जड़ी है तो differentiation होईगी जड़े तुसी x नू बार रख लोगे f दे नाल कर लोगे फिर minus f नू लिख लोगे x नाल differentiation कर लोगे x नाल differentiation जड़ी है ओ तो अड़ी 1 आऊगी तो उन्हों 1 नू पामें लिखो पामें नाल लिखो तो अड़ी मरची है तो मतलब कहा है ना मतलब f ही जड़ावा उत्थी रहुगा तो ए जड़े दोनों चीज़ाने तो उसी देख सकते एक positive sign एक negative sign दोनों जड़ी है ओ cancel term हो जानगी है तो अड़ेकोल सिरफ बचेगा f तो इस तरीक्ये नाल जड़ा एदा commutator है ओ बांदा ए iota h cut f अगर सी function दे उपर देखिए तो commutator जड़ा ओ iota h cut बांदा है तो इसे तरीक्ये नाल जड़ा PXX है जड़ा अगर सी A नो B ना रिप्लेस का दिन दियो तो इथे की आज होगा BA minus AB तो which is negative of this तो PXX जड़ा ओ माइनेस ओफ एक्स पी एक्स हुंदा जड़ा की माइनेस आयोटा h cut हुंदा तो A हैगा तो अडिकोल commutator for position and momentum this is iota h cut और यह बहुत इज़ी इसे तरह ही जड़ा तो अनू दो function जड़ा ने उदित्ते होंगे दो operator दित्ते होंगे तो अनू दो operator सा जड़ावा तो अनू commutator निकालन दे लही जड़ावा ओ दित्ते होएगा एक्जाम देविच इसे तरह ही नेक्स आर्टिकल देविच उसे देख देओ commutator for time and energy तो एदेली पहले वाला operator आसी time लेले है दूसरे वाला operator आसी लेले है energy वाला operator ठीक है अे देले फिर इस तरह ही पहले T लिकलो फिर ऐवला operator लिख लो B operator फिर minus बी पहले लिख लो फिर A operator लिख लो और इसे तरह ही असी F function दे उपर लगादे हो तो जदो तुसिंदो F function दे उपर लगान देो तंसी इसी last article देविच कीता है सेम जेडा वा सारा प्रोसीजर हो ही है कि f एक वरी थे f 10 वाला फंक्शन बन गया एद भी छुन अगें एथे डबल फंक्शन है और देकोल सिर्फ पॉसिव नेगडिव साइन डिफ्रेंस है बागी आयोटा ही डावा और इस्तित रही है तो